खेद का विषय है कि आजकल कर्म कांड बहुत बढ़ गया है और जिस चीज़ को बढ़ना फूलना चाहिए था, आध्यात्मिकता, वो कम हो गई, बल्कि कई जगह तो गुम हो गई है। कर्म कांड युगों युगों से होता आ रहा है और कर्म कांड करने वाला ये समझता है कि उसके हवन करने से, यज्ञ करने से, मंदिर जाने से, शिवलिंग पर जल चढ़ाने से, किसी तीर्थ की यात्रा करने से, गंगा स्नान करने से वो जन्म मरण से मुक्त हो जाएगा। हज़ारों करोड़ों लोग ये सब कर चुके, क्या वो मुक्त हो गए? क्या उनको मोक्ष मिल गया? क्या वो जन्म मरण बंधन से बाहर निकल गए? इस पर विचार तो करना चाहिए ना कि कर्म कांड का कर्म है, शरीर का धर्म मान लो आप, लेकिन इस शरीर को तो रहना नहीं है। ये तो पांच तत्वों का बना हुआ एक पुतला है जिसको आखिर पांच ही तत्वों में जाके मिल जाना है। लेकिन जो इसके अंदर आत्मा है, वो आत्मा तो मोक्ष मांगती है, वो कर्म कांड नहीं मांगती है। कर्म कांड मुक्ति का साधन नहीं है। इस बात पर विचार कीजिए और इसको समझिए।